हमारे साथ जुरेंगे, उनको भी प्रोड़क्स के बारे में पता चलेगा और उनको भी ये पता चलेगा कि किसी तरह से skin analysis करना ज़रूरी होती है, ऐसे कौन से कौन से point होती है, जहाँ पे अगर हम लोग कूचते हैं, तो हमारी opposite person को भी ऐसा लगता है, हमारी opposite जो बैठे हैं, उनको भी ये लगेगा कि नहीं, मैं ऐसे person के पास आई हूँ, जिनको मेरी problem या तो उनकी skin के बारे में बहुत कुछ पता होता है, तो चले हमारी session को start करते हैं, और अभी ये session Facebook में live हो जाएगी, आप लोगों को link भी म share करते रही है, तो मैं अपनी session को start करती हूँ, और सबसे पहले एक चोटा सा example को लेके में बात करूँगे, अगर मैं आप लोगों को बताओं कि अगर आपकी तबियत बहुत खराब है, आप एक doctor के पास गये हैं, और doctor ने आपसे बस एक या दो सवाल पूछे, लेकिन आपक की problem बहुत जादा है, बट doctor के पास उतना time नहीं है कि आपके साथ बैट के थुरा सा आपकी और क्या-क्या problem है, ये सब जानने की, बस आपने 1500 जो भी उनकी मतलब होती है, उनकी जो चार्ज होती है, वो आपने दिये और उसके बाद आपकी problem आपके अंदर ही रहे गया, किया, आप जब बाहर निकल आए, तो आपके दिल में एक ही बात चलती है, वो है, कि भाई, ये doctor सही नहीं है, क्यूंकि आपने, मतलब doctor ने आपको जादा time नहीं दिया है, राइट, उस दवाई में आपकी काम हो जाएगी, क्यूंकि वो बहुत experience doctor है, लेकिन आपके बाउस बताओं, तो क्या है, शायद आप लोग भी मुझे बता सकते हैं, अगर किसी को लग रहा है, कि आपको पता है कि आपको इस तरह से ये feel क्यूं हुआ, तो मैं आपको बता दो, क्यूंकि आपने जितना सोचा था कि मुझे ये सारे problem है, मुझे doctor को बताना है, मैं बता चाह रही थी, लेकिन doctor के पास उतना time नहीं है, लेकिन उन्होंने जो दवाई दिया है, वो शायद उसका price बहुत जादा है, तो आपके दिल में कहीं नहीं पर ये जीजक होती है, कि भाई, ये दवाई में क्या काम करेगा, क्योंकि doctor ने मेरी problem ही नहीं सुनी है, नहीं तो म अगर किसी का problem है, तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, उनको ये पूछते हैं, कि आपका problem क्या है, उन्होंने बताया, आपने, आपके दिमार्ट में ये चल रहा है, शायद में as an example थू बात कर रही हूं, आपके दिमार्ट में ये चल रहा है, कि मुझे यहाँ पे product को sell करना है और उसके साथ-साथ, उनको जो problem है, उससे भी उनको रहात देनी है, लेकिन आपने उनकी बात सुनी और उसके बात आपने शायद चार से पांच product की suggestions कर दिया, तो आपके opposite में, अगर उस जगा पे, अगर आप होते, तो आपको भी इस doctor साब की तरह ही लगता, कि मेरी जो problem ह है, वो problem मेंने सुनाया, मेरी सामने जो बैठे हैं, उनको बस, उन्होंने बस सुना, और उसके बाद उन्होंने मुझे 5 या 6 products दे दिया, लेकिन आपके तरफ से, आप as a consultant, आप as a analysis, अगर आप उनसे बात नहीं करते हैं, ऐसी बहुत बार होती है, कि हम लोग ऐसे patient के पास जाते हैं, कि जिनको आप अगर बात नहीं करते हैं, अगर उन्होंने कोई problem कहा है, शायद उसमें आपको 2-3 products से काम चल जाते हैं, लेकिन अगर आप उनसे बात करते हैं, तो वहां से आपको और भी बहुत सारे problem के बारे में पता होता है, जहां पे हम लोगों को एक chance मिलती हैं, जहां पे हम लोग और भी कुछ product की move वहां पे कर बाते हैं, एक जिस हमेशा याद रखिए, हम लोग जिस industry में हैं, यहां पे हम लोगों को जादा से जादा लोगों के साथ मिलना जरूरी है, हमें जादा से जादा लोगों से बात कहनी जरूरी है, अगर मैं personal care की बात क करेंगी कि आप किस तरह से आज ए प्रोफेशनल एक अनलाइसिस बन सकते हैं सबसे पहरे में आप लोगों को एक स्क्रीन शेयर करूंगे यहां पे कुछ सवाल होंगे जहां पे आप जब कोई भी परसन से बात करते हैं अगर आप इस सेग्मेंट में काम करते हैं तो यह सारे क क्वेशन आपको करना बहुत जारा जरूरी है उसका कारण दो है नमबर वन आपको खुद हेल्प मिलती है जहां पे आपको यह पता चलता है कि आपके ऑपोजिट में जो परसन बैठी है उसमें या तो जो भी मेल या तो फीमेल जो भी है उनकी प्रॉब्लिम क्या है वहां पे मुझे ओनली फोर परसनल केर देखी छोड़ना है या तो मुझे इसके साथ साथ और भी कोई सप्लिमेंट देने की ज़रूरत होती है राइट सेगेंडली क्या होती है आपके ऑपोजिट में जो परसन है होते हैं उनको यह लगता है कि आज यह जो इतनी सारे क्वेस्ट यह मैडम हो या तो सर हो जो भी कर रहे हैं इनको इस प्रोडाक्स का नॉलेज है उनको मेरी प्रॉब्लम की नॉलेज है जिसके वज़ए से अगर आप देखिएगा आप जितनी सारे क्वेस्टिन करेंगे जितनी जादा टाइम उनको देंगे वो उतनी जादा ओपनली आप से बात करने के उनको मौका मिलेगी आप एक से दो दो से तीन तीन से चार प्रॉब्लम के बारे में आप उनको पता चलेगा और इसमें फाइदा क्या है एक तो उनको ये मतलब एक फील होगी कि मेरे सामने जो भी बैठे हैं उनको इस प्रोड़क्त के बारे में इस मेरी प् भी दे सकते हैं लेकिन आपको पहले उनसे कुस क्वेशन को लेके बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है तो चलिए मैं मुझे स्किन को शेयर करती हूं और आप लोग मुझे प्लीज बताईएगा कि आप लोगों को स्किन शेयरिंग प्रॉपली दिखाई दे रही है या तो कुछ प्रॉब्लम आ रही है प्लीज मुझे कोई भी चाइड बॉक्स में बता दीजिए कि आप लोगों को क्या स्किन शेरिंग प्रॉपली दिखाई दे रही है तो यह एक क्वेशन है राइड देखिए मैंने यह अपनी तरफ से बनाया है आप लोगों की हेल्प के लिए अगर आपको लग रहा है कि आप इसको लेके भी आप इसका एक स्कीन शॉट ले सकते हैं कि आप बात कर सकते हैं या तो अगर आपको लगे नहीं मुझे यहां पर और कुछ पॉइंट की आट करनी जरूरी है, आप वो भी कर सकते हैं, लेकिन आपके पास ये अनलाइसिस या तो ये क्वेशन होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, जहां पे आपको या तो आपके साथ जो बैठे हैं, उनको भी ये अच्छी एक गुट फिल हो, जहां पे वो के आपसे बात कर पाएं, तो अगर आप परसनल केर को लेके काम करते हैं, अगर आप ब्यूटी प्रोड़क को लेके काम कर रहे हैं, अगर आप कोई भी उनको प्रॉब्लम हैं उनकी स्कीन में, अगर वो आपसे इसको लेके बात कर रहे हैं, आप जरूर उनकी बात सुनिये लेकिन उसके बाद आपको ये सारे question की ज़रूरत है, right? First question जो होती है, वो है, कि Madam और Sir, आपकी skin की stretcher क्या है? मतलब, उनकी skin उनको कैसा लगता है? आप अगर skin को देखते हैं या तो आप अगर, मतलब, उनको क्या feel होती है? कभी-कभी हमें ऐसा feel होता है कि अगर हम mirror के सामने खरे होते हैं, हमको ये लगता है कि मेरी skin बहुत ज़्यादा dull है, मेरी skin बहुत ज़्यादा shine कर रहा है, मतलब, इसा oil secretions की वज़े से, मेरी skin में बहुत ज़्यादा glow नहीं है, right? आप लिखिये, अगर आपने ये question किया है, मैंने यहाँ पे कुछ points दिये हैं, आप इस point में भी आप उनको इस तरह से भी पूछ सकते हैं, otherwise अगर वो कुछ कह रहे हैं, तो आप उसे भी यहाँ पे आप लिख सकते हैं, next your question होना चाहिए, वो है, कि उनकी pores की size क्या है, मैं आप लोग एक छोटी से बात बताना चाहते हूं, ऐसे बहुत बार होती है, कि जहाँ पे हम लोग किसी को भी, किसी से बात कर रहे हैं, उनकी skin में कोई problem है, तो वहाँ पे हम लोगों को यह दिखाई देती है, अगर किसी क बहुत जादा oily skin है, आपको दूर से उसे दिखाई देगी कि उनकी skin में बहुत जाद, मतलब pores बहुत खुली हुई है, उनकी skin में pores बहुत जादा खुली हुई है, या तो कभी कभी हम लोगों को यह भी दिखाई देती है, नहीं, pores normal है, बहुत जादा measurable नहीं हो रही है, तो आपकी दिमाग में यह रहेगा कि उनकी जो पोर साइज है तो इनके लिए हम लोगों को कौन सी प्रोडाइक्स देना चाहिए नेक्स चलते हैं एक और एक क्वेशन तो अगर आप एक मिरर के सामने भी खरे रहते हैं कभी-कभी हम लोगों को ऐसा लगता है कि मेरी स्किन देखके बहुत सब्सक्राइश लग रहा है मतलब मुझे ऐसा फील नहीं हो रहा है कि मेरी स्किन में ऐसी कोई प्रोडाइक्स की ज़रूरत है या तो मुझे अलग सी कुछ करने की ज़रूरत है करना चाहिए या नहीं वो तो अलग सी बात है लेकिन मुझे ऐसा फील होती है कि मेरी स्किन अच्छी है fresh दिख रहे हैं, cool है किसी-किसी को ऐसा लगता है कि मेरी स्कीन में मौशुराइज बैलन्स सही नहीं है मैं नहाने के बाद जब भी आती हूँ तुरंट मुरी स्कीन में बहुत जादा एक dryness फील होती है जिसकी वज़ए से मुझे कुछ चीज मतलब मुझे कुछ प्रोडाक्ट लगाने की जरुरत होती है किसी-किसी को ऐसा फील होती है जहां पर उनकी T-Zone इसे कहते हैं T-Zone ये T-Zone बहुत ज़ादा oily होती है किसी-किसी को T-Zone बहुत ज़ादा dry होती है या तो अगर कभी-कभी किसी-किसी को U-Zone इस areas को U-Zone कहा जाता है किसी-किसी को U-Zone बहुत ज़ादा oily या तो dry होती है अब और एक point क्या आती है ये जो हमारी जो T-Zone या तो U-Zone छोड़ के भी और एक problem create होती है वो है अगर किसी के skin में बहुत ज़ादा acne papers के problem है तो आपको ये भी पूछना ज़रूरी है कि आपके skin क्योंकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कभी-कभी ये भी देखा जाता है कि किसी-किसी को oily skin तो नहीं है लेकिन उसके बावजूद उनके skin में acne pimples की problem होती है ऐसा क्यों? क्योंकि ज़ादा तर अगर hormonal imbalance होती है जिसकी वज़ा से ये problem create हो सकती है तो आपको इसमें एक मौका मिल गया है जहाँ पे अगर किसी को ये problem है तो आपको personal care के साथ-साथ आप लोग supplement भी add कर सकते हैं नेक्ट शलते हैं How often do you feel tightness around the eyes and mouth areas like कभी-कभी किसी-किसी को ऐसा feel होती है कि उनकी mouth areas वो नहा के बाहर आ रहे है या तो कभी-कभी अगर वो normally बैठे हैं normally कुछ काम कर रहे हैं suddenly उनका ऐसा feel होती है कि skin की कोई भी areas में कोई भी dryness नहीं है लेकिन उनकी eyes areas and mouth areas में उनको बहुत ज़ादा dryness पील हो रही है कभी-कभी ये often होती है right मतलब कभी-कभी होती है कभी-कभी regular basis में होती है कभी ये देखा जाता है कि sometimes में ये problem हो रही है और कभी-कभी बिलकुल भी नहीं होती है तो ये point आपको बोलना बहुत ज़ादा जरूरी है कि उनको क्या feel होती है क्या उनको कभी भी ऐसा कोई feel हो रही है अब चलिये अगर किसी को बहुत ज़्यादाlesia कि प्रॉब्लम होती है तो दो तरह भी हो सकती है किसी को मतलब लाइफ टाइम उनकी प्रॉब्लम रहती है किसी किसी को उनकी कोई जब कोई हॉमनल इंबालेंस होती है जिसकी वजह से उनकी प्रॉब्लम आती है राइट किसी किसी को ऐसा भी होती है जब अगर मैं लेडी की ब बस हो जाती है यह जो सारे प्रॉब्लम होती है जिसके वजह से आपको ऐसी कौन सी प्रोडाक्स या तो कौन सी ऐसे सप्लिमेंट की जरूरत होगी जहां पे आप उनको दे सकते हैं नेक शर्ते हैं आपको यह देखना जरूरी है और उनको भी पूछना जरूरी है कि क्या आपको लग रहा है कि मुझे ऐसा फील हो रहा है कि आपकी कुछ-कुछ एरियो में फाइन लाइन्स या तो रिंकल्स है क्या आपको ऐसे फील होती है क्या आपको ऐसे दिखाई पड़त बहुत ज़्यादा finance दिखाई देती है, कभी-कभी जब वो कुछ express करते हैं, जैसे कि बात करने के time उनकी ठीक एरियोस में finance दिखाई दे रही है, लफिंग एरियोस में finance दिखाई दे रही है, आई-क्रू में finance दिखाई दे रही है, इस जगा पे आप उनको ये point out कीजिए, कि ma'am, आप mirror के सामने करे हुई है, या तो sir, आप mirror के सामने करे हुई है, और देखिए कि जब आप हसते हैं, या तो जब आप बात करते हैं, उस time पे आपकी fine lines या तो wrinkles ज़्यादा से ज़्यादा दिखती है, for your expression, right? तो आपको इस time पे आपको ज़्यादा से ज़्यादा भी है, हमारे पास जैसे के anti-aging के लिए हमारे पास collagen boosting cream होती है, तो यह बहुत आसान हो जाती है कि जहां पे आप जब एक product को suggest करते हैं, उनको भी यह लगता है कि भाई, हाँ मुझे तो यह दिखाई दे रही है, तो इसका मतलब मुझे इस product की जरूरत है, लेकिन बहुत बा sun protections देजिए, जब तक आप उनको उनकी problem नहीं दिखाते हैं, तब तक product की selling होना possible नहीं होती है, यह questions जो paper में ने बनाया है, यह question इसलिए आपके लिए ज़रूरत है, कि जहां पे आप लोग question करेंगे, उनको यह पूछेंगे, आपकी question से उनको दिमाग में यह चलेगा कि भ तो हाँ, अभी में mirror के सामने अगर खड़ी होती हूँ, अगर मैं सच में, अगर मैं थुड़ा सा हस रही हूँ, तो मेरी eye areas में, मेरी laughing areas में, यह सारे expression से यह सारे problem मुझे दिखाई दे रही है, right, next पूछिए कि मैम आपकी, या तो sir, आपकी इतनी जो problem है, यह जो आप protection यूज करते हैं, क्योंकि sunburn, tanning, यह हर किसी के skin में होती है, अगर आपको sunscreen उनको देना है, क्योंकि यह products के बिना skin resume fulfill नहीं होती है, so अगर आपको sunscreen देना है, तो उनको यह चीज़ बताना जरूरी है, कि sunscreen उनके skin के लिए क्या क्यों जरूरत है, right, आप लोगोंने कभी आपकी, मतलब अगर आप बहुत जादा, मतलब कोई भी आप बाहर निकल रहे हैं, आपकी जो open areas है, वो अगर धकी हुई है, और जिस areas खुली हुई है, आप morning में जब आप निकलते हैं, शाम को जब आप आते हैं, जब आप उसे change करते हैं, आपको दो तरह की skin दिखाई दे हैं, एक बहुत जादा tanning हो चुकी है, अगर आपने sun protection यूज नहीं किया है, और एक जगा पे कोई भी tanning के problem नहीं है, ये चीज दिखाना जरूरी है कि कोई sun protection क्यों जरूरत है, आप खुद देखिए कि आपके skin में discoloration सा आ गई है, इसका कारण है कि अगर आपने sun screen नहीं यूज किया है, आप कोई भी product को यूज कीजिए और उसके साथ साथ आपको इस sunscreen की जरूरत है क्योंकि कोई नहीं चाहता है कि उनकी skin में कोई भी tanning कोई भी acid problem हो, जहां पे उनकी skin में discoloration की problem हो, and it's a main question जहां पे आपको होना जरूरी है, how old are you, आपकी age क्या है, right, क्योंकि अगर हम लोग ये question करते हैं, तो हम लोगों को सभी को पता है कि इसका age हम लोगों को कोई सच नहीं बताते हैं, ladies हो, या तो jains हो, ज़ादा तर ladies के उपर ही ये blame है कि हमेशा ladies से अपनी age चुपाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, jains भी कभी-कभी ये गुस्ताखी कर लेते हैं, so, जो भी वो बताएं, उसके हिसाब से आप लोग product को suggest कीजिए और उस age में उनकी कौनसी-कौनसी problem हो सकती है, in future भी कौनसी-कौनसी problem हो सकती है, अगर उनको problem हुआ भी है, तो इस age में उनको कौनसी product की ज़रूरत है, ये आपको बताना बहुत ज़ादा ज़रूरी है, आज के time पे हर एक लोग एक ही मतलब दो से तीन problem को लेके ज़ादा से ज़ादा worried होते हैं, कौनसी pigmentation, acne, aging lines, right? आप देखिएगा, अगर आप किसी के पास जाते हैं, आपको दो चीज सबसे पहले दिखाए देगे, एक, उनकी skin में बहुत ज़ादा pigmentation की problem है, ज़ादा से ज़ाद अगर मैं male की बात करूँ, जिनको ये लगता है कि भाई, skin को इतना ज़ादा take care करने की कोई ज़रुरत नहीं है, क्योंकि personal care या तो beauty products या तो जो हमारी cream बगरा है, वो only for ladies के लिए ही होती है, तो उनके लिए मैं बता दू कि ladies हो या तो gents हैं, किसी के लिए भी खुद को presentable बनाना बहुत ज़्यादा ज़रुरी है, आप कौन से standard में belong करते हैं, यहां पर उतना ज़्यादा ज़रुरत नहीं है, लेकिन आप किस तरह से खुद को present कर रहे हैं, यह दिखाना बहुत ज़्यादा ज़रुरत है, अगर आप केवा में हैं, तो केवा को अपने अंदर खुबसूरत आपको होना ही होना है, ऐसा नहीं है, क्योंकि हर किसी के अंदर खुबसूरती होती है, बस आपकी वो presentable होना बहुत ज़रुरी है, कि कोई भी आपके सामने जब बात करें, उनको खुद को ऐसा feel हो, कि मेरे सामने जो बैठे हैं, जिसको लेके वो बात कर रहे ह कही न कहीं पर उनकी skin में ऐसे कोई problem नहीं है, अगर आप खुद को maintain करते हैं, तो आपके लिए बहुत जादा easy हो जाती है, कि आप किसी को इस products को लेके बात कर पाएं, क्योंकि कभी-कभी हमारे उपर भी ये कभी-कभी question आती है, कि अगर आपकी products, आप अगर इतना ही सब क कुछ जानते हैं, तो आपके skin में ये सारे problem क्यों होती है, या तो क्यों है, क्योंकि हर किसी को यहीं लगता है, कि doctor कभी बिमार नहीं परते हैं, तो जो भी है, हम लोगों को question और उसके साथ-साथ, खुद को maintain करना बहुत जादा जरूरी होती है, तो is a main thing, कि आपको उनकी age के हिसाब से products को देना जरूरी है, और उसके साथ-साथ, ये जो तीन problem है, pigmentation, anti-aging और उसके साथ-साथ, acne pimples की problem, अगर आपको किसी को भी दिखाई दे रही है, क्योंकि skin में pigmentation है, जिसे हम लोग छाईया कहते हैं, अगर ऐसा कोई भी problem है, या तो wrinkles के भी problem है, तो आप उनको ये जरूर कोई पूछिए कि आपको ये problem कितनी दिनों से है, आपको ये problem कितनी दिनों से है, क्योंकि ये जानना जरूरी है कि आपको एक या दो product से ही रिमूव हो सकती है, या तो उनके pigmentation के लिए आपको कोई अलग सी special treatment की जरूरत है, इसके लिए ये question होना बहुत जादा जरूरी है, next question ये आती है कि आप, मतलब in future, मतलब I'm so sorry, past में उन्होंने क्या ऐसी कोई medicine या तो ऐसी कोई product use किये है, कि जिसके अंदर ऐसी कोई harmful chemical था, जहां पे उनकी ये problem को और भी जादा growth करने में मदद किये है, right, जैसे कि retinol हो सकता है, जैसे कि vitamin A की अगर बहुत जादा quantity में है, जिसकी वज़े से हो सकता है, अगर उस product में steroid बहुत जादा है, जिसकी वज़े से ये problem हो सकती है, और अगर उस time में भी वही products को use कर रहे हैं, तो first आपको यही करना है कि उस product को stop करनी है, और उस जगा पे आपको क्या देना है, हमारी जो products है, अगर उनकी problem की हिसाब से कोई भी हमारे पास products है, क्योंकि हर problem की products हमारे पास already आ चुकी है, उसके हिसाब से आपको ये product देना ज़रूरी है, अगर मैं pigmentation की बात करूँ, तो इसमें आपको ultra fairness cream दे सकते हैं, आप यहाँ पे brightening cream दे सकते हैं, हमारी जो special product है, वो है lightning facial kit य सकते हैं, apricot and walnuts grub भी दे सकते हैं, तो ये product हम लोग तभी किसी को suggest कर पाएंगे, जब हमको ये सारे problem अंदर से पता चलेगा कि उनकी आखिर ये problem कितनी दिनों से हैं, वो कौन सी product को use कर रहे हैं, जिसकी वज़ए से उनको, मतलब हम भी products देते हैं, तो वो जल्दी से जल् करें, right? Then आपकी question ये होना चाहिए, कि ma'am, या तो sir, आपको अगर आपनी skin को describe करना है, तो आप किस तरह से करेंगे? कि मेरी skin बहुत ज़्यादा खुबसूरत है, मेरी skin बहुत ज़्यादा healthy है, या तो नहीं मेरे skin में बहुत ज़्यादा pigmentation है, acne scars है, या तो आपको ये कि उनकी दिमाग में ऐसी कौन सी चीज है, ये problem को लेके, जहां पे आपको ये पता चलेगा, कि उनकी ये जो confidence level है, उनकी confidence level को अगर आपको high करना है, तो उस time पे आपको कौन सी ऐसी products देने में, या तो हमारे पास ऐसी कौन सी products है, जहां पे जब आप लोग उस product को देते है जब उनको ये धिरे-धिरे दिखाई देती है, कि नहीं, ये सारे problem धिरे-धिरे remove हो रही है, उजह confidence enhance होती है, ये काम आपको करना होगा, जब आपको ये पता चलेगा, कि उनकी आखिर need क्या है, उनकी आखिर ये problem को लेके, उनको क्या लग रहा है, right? नेक्स रोती है, do you spend a lot of time outdoor? मिन्स, अगर आप किसी को ये सारे problem आपको दिखाई दे रही है, तो उस time पे आपको ये पूछना ज़रूरी है, कि आप कितनी time तक बाहर रहते हैं, मतलब आपकी time, मिन्स आप working time कितनी हैं, जहां पे आप बाहर ज़ादा से ज़ादा रहते हैं, एक question यहां पे ये भी करना ज़रूरी है, कभी-कभी ये होता है, कि हम लोग AC में अगर कोई office है, अगर कोई working jains या ladies है, जो office में बैटके काम करते हैं, पूरे दिन वो जब तक office में वो enter होते हैं, उस time से लेके, शाम तक वो पूरे दिन AC में ही वो रहते हैं, जिसके वज़ आजाना, फ्रेकल्स आजाना, जब वो बाहर निकलते हैं, इसी से, जिसकी वज़े से उनकी skin की ये जो weather, जो change होती है, जो circumstance change होती है, जिसकी वज़े से उनकी skin में problem आ सकती है, so please उनको ये पूछे के आप कितनी time तक बाहर रहते हैं, अगर वो बहुत देर तक बाहर रहता ह सन रे में उनको जादा सा जादा काम करनी पड़ती है, तो उसके हिसाब से आप उनकी protections देचे, जैसे के हमारे पास SPF 30 हैं, वो दे सकते हैं, उसके साथ साथ अगर कोई working ladies है, working gens है, आप उनको हमारे CC cream भी दे सकते हैं, इसकी हिसाब से आपको products को देना जरूरी है, next question, अग आपका question यह होना जरूरी है कि क्या आप sun protection यूज करते हैं, क्या आप sun protection को repeatedly यूज करते हैं, क्या आप किस तरह से sun protection को यूज करते हैं, right? क्योंकि बहुत बार ऐसी होती है कि हम लोग जब बाहर निकलते हैं तुरंथ संख्रीम लगाया और तुरंथ निकल गए आप अगर संख्रीम को अगर टाइम नहीं देंगे कि वो आपनी स्कीन के अंदर पैनिट्रेट हो उसके बाद वो एक कवर करें आपके स्कीन को उसके बा बताना जरूरी है दिन आप बाहर जा सकते हैं यह चीज बताना जरूरी है क्योंकि उनको यह लगे कि इतनी दिन तक वह जिस प्रॉसेस में कर रहे थे वह गलत था बहुत बार ऐसी क्वर्शन आते हैं न कि संख्रीम लगाने के बाद सर या तो मैं मैंने आपकी कंपनी की सं प्रॉटेक्शन लगाया लेकिन उसके बावजूत मेरे स्किन में टानिंग हो रही है इसकी जवाब यही होती है कि आप अगर उनको प्रॉसेस बताते हैं राइट नेक्स चलते हैं कभी-कभी लेरी या जैंस कोई भी स्मूक कर सकते हैं तो अगर कोई करता है तो उनके यह आप स्मूक करते हैं क्योंकि उसका भी एक एफेक्ट होती है अपनी स्किन के वपर राइट उसके साथ साथ यह जो प्रॉबल्म है जो मैंने पहले बताया है कि यह प्रॉबल्म आपको कितनी दिनों तख है 3 months हो सकता है 1 year हो सकता है 1 to 3 years हो सकती है या तो 3 से 4 साल भी हो सकती है जब आपको ये पता चलेगा तो please आप उनको ये बताईए कि कभी-कभी हमारे पास एक question आती है कि कितनी दिन से ये काम करेगा या तो मेरी जो problem है क्या हम लोग जब ये इस प्रोड़क को यूज करते हैं तो कितनी दिनों में हमें ये रेजल्ट आएगी हम लोग खुद बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज हो जाते हैं फर्स्टिंग हर एक प्रोड़क्स के मतलब प्रोड़क्स में हर एक कंटेनर में ये लिखा रहता है 6-12 months वो सप्लिमेंट हो वो हमारी कोई भी परसनल केर हो अटलीस अगर किसी को वन येर की problem है त्री योर्स की problem है आप उनको ये समझाना जरूरी है कि इस नॉट अमाजिक राइट अगर आपकी ये problem है तो आपकी ये problem को क्योर करने का अगर उनको एक साल की problem है तो I think वो हमें अटलीस 4-5 months दे सकते हैं अगर किसी को 3-4 years की problem है अगर आप उनसे एक साल माग लेंगे तो वो कभी भी मतलब आपके साथ एगरी नहीं होगे क्योंकि हर किसी के अंदर patience बहुत कम है तो हम लोगों को उस time पे क्या करना है special कुछ product के तरफ बढ़ना है जैसे कि हमारी facial kit हो सकता है हमारी जो kit आते हैं वो हो सकता है हमारी जो cream है उसे properly guide करके देना बहुत ज़्यादा ज़रूर है जहां पे at least उनको उनके skin में changes नज़र आए आप उनको इस तरह से बोलिए कि आप जब इसे use करेंगे क्योंकि मैंने बहुत बार सुना है बहुत मतलब बहुत ऐसे लोग होते हैं जो ये कहते हैं आप इसे one month use कीजिए आपकी ये पूरी problem चले जाएगी क्यों अगर एक साल की problem है तो आपको one month में किस तरह से result आ सकते हैं तो हमारी आप शायद उनको ये बता रहे हैं कि आपको changes नज़र आएगी लेकिन एक month के बाद आपके पास ये question आएगा कि आपने बताया थे एक month में ये चला जाएगा नेकिन नहीं गया है तो आपकी जो faith है मतलब उनकी जो faith होती है आपके उपर वो धीरे धीरे कम होती जाएगी तो always आपको ये कहना है कि आप जब इस product को use करते हैं आपको ये आप ये देखिएगा कि धीरे धीरे आपकी skin की texture या तो आपकी जो problem है ये धीरे धीरे remove हो रही है आपको changes नजर आएगी तो अगर हम लोग किसी को changes दिखा सकते हैं तो उनको ये believe होगी कि हाँ ये products अगर एक से दो हफते में हमारी skin पे changes ला सकते हैं तो धीरे धीरे ये इस problem को भी remove कर सकता है next question में चलते हैं कि अगर आप किसी को भी कोई भी products दे रहे हैं एक बार पूछ लीजे कि क्या उनको कोई भी चीजों से allergy है हमारी जो products हैं वो बिलकुल natural products हैं लेकिन आपको ये पूछना जरूरी है कि उनको कोई भी product में allergy अगर आप supplement भी दे रहे हैं तो प्लीज एक बार पूछ लीजे कि उनको ऐसी कोई problem है या नेगी उसे ये पूछिए कि दिन में वो कितनी time देते हैं अपनी skin को take care करने में या तो skin की आप बोल सकते हैं skin resume वो कितनी time तर करते हैं क्या उनके पास कितना time है क्योंकि ये पूछने की वज़ा एक होती है कि हम लोग उनको कौनसी कौनसी products दे सकते हैं जहां पर उनकी time की limit है तो उस time में वो इसे कर सकते हैं right next चलते हैं कि ने चलते हैं एक बार हम लोग में हमेशा आप लोगों को कहती हूं कि skin resume में सबसे ज़्यादा जरूरत होती है जो में एक चीज होती है वह है face wash राइट या तो cleanser भी आप बोल सकते हैं कि वो कौनसी cleanser को use करते हैं या तो उनकी skin में ऐसी कौनसी products हैं जो वो इतने दिनों से use कर रहे हैं as a cleanser के तो वो soap हो सकता है वो कोई gel based product हो सकती है वो कोई lotion based product हो सकती है और उसके साथ साथ कभी कभी वो कोई cream based product हो सकती है जहां पर उनकी skin एक तरह से हैं लेकिन वो जो products जिस format में वो कोई use कर रहे हैं अगर किसी के skin oily है तो उनको gel product यूज करना ज़रूरी है अगर किसी के skin dry है तो उनको cream based lotion based product यूज करना ज़रूरी होती है और अगर कोई इसके opposite करते हैं तो उसके reactions अलग होती है तो यह पूछना बहुत ज़रूरी है कि आप इतनी दिनों से ऐसी कौन सी cleanser से या तो कौन सी face wash आप use करते हैं और उसके बाद रहेगा आपकी काम जहां पे आप इतनी सारी question के बाद आपकी दिमाग में जो आ रही है कि उनकी skin के लिए ऐसी ऐसी products की ज़रूरत है जहां पे आप अगर उनको देते हैं तो उनको बहुत ही जल्दी से उनको अपने skin में changes दिखाई देगी तो यह था इसका format जहां पे हम लोग अगर इसको लेके काम करते हैं इसको लेके बात करते हैं तो आपके साथ जो बैके हैं उनको I think आप लोगों को भी इसमें मतलब यह जो question paper है शायद आपको भी ऐसे लग रहा है कि यह सारे question करना बहुत ज़्यादा है आपको लग रहा है प्लीज एनिवान एक बार मुझे आप लोग पीस मुझे लिखिए कि आप लोग को क्या इस question से या तो यह जो question में आप लोगों को किया है यह जो question में आप लोग के लिए बनाए है तो क्या यह सही है आप लोग के लिए आपको लगता है कि personal care के उपर अगर हम लोग किसी को भी कोई भी products दे रहे हैं इसमें अगर यह सारे question रहे तो आपके लिए बहुत जादा easy हो जाएगी परसनल केर को लेके मूव करना या तो अगर आप लोग किसी को भी यह आप लोग जब मेटिंग में जाते हैं न तो आदे घंटे के न एक यह यह क्वेश्चन को लेके बाद केज़े हर किसी को बुलाईए दो से तीन परसन को सामने लाईए उनको उनको बोलिये उनक होजे ट्रिक्मेंट के लिए इतनी सारे क्वेश्चन किये हैं कि आप उनको ताइन दे रहे हैं मेल ती जहां पर हर कोई यही चाहता है हम लोग भी यही चाहते हैं कि हम लोग जिसके पास आए हैं वो मुझे तोड़ा सा ताइम दे मेरी प्रॉब्लम के बारे में बात करें और इसकी solutions ते राइट सो अभी अगर आप लोग की कोई भी question है सो प्लीज आप लोग मुझे कर सकते हैं थैंक यू सो मच एवरिवान कि आप लोग को ये session अच्छा लगा क्योंकि मेरे पास chat आ रहे हैं आप लोग की कोई भी question है इस question paper को लेके अगर आप लोग को लग रहा है कि इस paper में और भी कुछ question add करना ज़रूरी है सो प्लीज मुझे यहां पर लिखके बताएए और आप लोग भी ऐसे question paper बनाएए जहां पर आप लोग किसी का भी skin analysis कर सकते हैं और as a professional as एक analysis बन सकते हैं इस वेरी नॉर्मल question बस हम लोग करते नहीं है बस सुनते जाते हैं और हम लोग product की suggest करते हैं आप लोगोंने खुद देखा है कि यहां पर ऐसे बहुत सारे question होते हैं जहां पर आप personal care के साथ साथ आप कोई भी supplement को add कर सकते हैं तो यह बहुत easy हो जाती है कि जहां पर आप लोगों की business volume भी बढ़ती है और उसके साथ साथ आप लोगों को personal care में काम करने में कोई भी दिक्कते नहीं आती हैं आप जब किसी के सामने ऐसे question लेके present होते हैं as a professional analysis के हिसाब से ही वो लोग देखते हैं अगर आपको लगे इसके अंदर और भी question add करना है so please कीजिए इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है लेकिन question answer होना ज़रूरी है आपको ऐसा question paper लेके उनके साथ बात करना ज़रूरी है right so any question anyone any question जी हां आप लोग चले question आया है कि every training में यह question हम लोग देखे ऐसा नहीं है कि only for personal care में ही आप लोगों को यह question करना ज़रूरी है जब आप इसकी training कर रहे हैं आप ज़रूर किजिए personal care training में लेकिन उसके साथ साथ अगर आप कोई भी कोई भी training में कोई भी segment को लेकि भी बात करते हैं और वहां पे ज़ादा से ज़ादा ladies हो या तो आज के time पर जो में question मतलब जो में problem होती है वो है कि उनकी here की problem होती है उनकी skin की problem होती है तो इसमें अगर हम लोग ऐसा ही एक here का भी question paper बनाते हैं जहां पे आप लोग बहुत आसानी से here का भी treatment कर पाते हैं आपको भी help मिलती है आपके साथ जो बैठी हैं उनको भी help मेंते हैं आप लोग कर सकते हैं लेकिन मेरा main जो बात है वो है कि आप लोगों को ये सारे question करना ज़रूरी है अगर आप लोग चाते हैं क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये कहना है कि हम लोग किस तरह से किसी को skin analysis करे ज़र ज़र मेंबर जिनक के लिए आज की ये ट्रेनिंग थी जहां पर आप लोग ये सारे question को लेके आगे बज सकते हैं आज कि पीएच की लेवल डिपेंड करता है जहां पर आपकी और और मॉश्य आप बैलन्स में होती है उसमें आपको होना चाहिए मतलब अगर सोचिए 5 मतलब आपली 4255 इस तो पॉर इस तरह से होना चाहिए आज एग्सामपल आप लोगों को बता रहे हैं क्यूंकि परफेक्ट स्कीन बहुत कम मिलती है इस टाइम पर जिसका पीएच बैल्स बहुत अच्छी होती है बहुत कम मिलती है तो इसके बेसिस में हम लोगों प्रोडाट देना जरूरी होती है आज की सेशन को हम लोग इहीं पर एंट कर रहे हैं और मैंने खुद यहां पर क्वेश्चन पेपर मैंने आप लोगों को यहां पर दिखाया है तो आई थिंग यह आप लोगों को बिजनस को ग्रोड करने में मदद करेगा और प्लीज मैं सभी को रिक्वेश्ट करूंगी यह क्वेश्चन होना बहुत ज़्यादा जरूरी है जब तक हम लोग आगे नहीं बरेंगे जब तक पहला हाथ हम लोग नहीं बराते हैं तो हमारे साथ जो बैते हैं वो भी हमारे साथ हाथ में ही मिलाएंगे तो प्लीज एवरिवन आप लोग इस क्वेश्चन के ऊपर प्लीज थोड़ा सा नज़र डालिए क्वेश्चन कीजिए और प्रोडाक को आगे मतलब परसंट केर प्रोडाक्स को आगे लेके चाहिए तैंक यू सो मच एवरिवन आज की सेशन हम लोग यहीं पर इंड़ाप करते हैं तैंक यू सो मच जैजे केवा दिलसे केवा